हेलो दोस्तों and welcome back to the brand new tutorial video. Guys आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि हम लोग enable all interiors मॉड को अपने GTA 5 में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के और बिना किसी भाई रुकावट के, एकदम बढ़िया तरीके से गाइस आपका आज इंस्टॉलेशन होने वाला है। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस आज जो enable all interiors में इंस्टॉल करने वाला हूँ वो मैं करने वाला हूँ अपने latest version of GTA 5 के अंदर। गाइस सबसे पहले मैं आपको अपना GTA 5 का वर्जन दिखा देता हूँ जो कि है version 1.0.3095.0। This is the latest version of GTA 5। और गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम लोग latest version of GTA 5 के अंदर enable all interiors को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो सबसे पहले enable all interiors को रन करने के लिए गाइस मैं आपको रिक्वायरमेंट्स बता देता हूँ। तो भाई रिक्वायरमेंट्स में सबसे पहली चीज़ जो कि हम कहते हैं वो है हमको चाहिए Scripthook 5, उसके बाद हमको चाहिए Scripthook V Dot Net जिसको कम्युनिटी डॉट Scripthook 5 भी कहते हैं। उसके बाद हमको चाहिए एक मॉड्स सॉरी स्क्रिप्ट्स फोल्डर हमको चाहिए, ठीक है। इतनी तीन चीज़ें गाइस हमको चाहिए enable all interiors को रन करने के लिए। ऑब्वियसली एक और चीज़ जो कि इंपॉर्टेंट है जो कि है Lemon UI. तो चलो गाइस सबसे पहले हम लोग सभी चीज़ों का डाउनलोड शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग डाउनलोड करेंगे Scripthook 5। तो यहाँ पे Scripthook 5 GTA 5 हम लोग सर्च करेंगे, जिसमें हम लोग यहाँ पे ए बी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की साइट के ऊपर आ जाएंगे, ठीक है। ये सभी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड होगी। हमको सिंपली यहाँ पे डाउनलोड बटन के ऊपर क्लिक करना है। अभी फिलहाल मेरा नेट स्लो है इसलिए आपको ये ऐसा दिख रहा है, बट आपकी साइट ऐसी दिखेगी। हमको GTA 5 के ऊपर आना है, Scripthook 5 के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे डाउनलोड बटन के ऊपर क्लिक करना है, जिससे अपना यहाँ पे डाउनलोड शुरू हो जाएगा, ठीक है। मैंने एक ऑलरेडी फोल्डर बनाया हुआ है EAI करके enable interior के लिए, तो मैं यहाँ पे इसको डाउनलोड करूँगा। उसके बाद हमको चाहिए Scripthook V Dot Net, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से बैक करेंगे। मैंने I think double sites खोल दिया, तो कोई बात नहीं, वापस हम लोग ब्राउज़र खोल देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अभी हम लोग जाएंगे GTA 5 mods की साइट के ऊपर। वहाँ पे जाके हम लोग बस सिंपली सर्च करना है स्क्रिप्ट, ठीक है। Scripthook Dot Net, हम लोग यहाँ से community Scripthook V dot net के ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमको सिंपली ये जो 3.6.0 दिख रहा है उसके ऊपर क्लिक करना है और ये हमको गिटहब की पेज के ऊपर ले आएगा। हमको यहाँ पे थोड़ा ऊपर जाना है, नीचे जाना है, कम्प्लीटली आपके ऊपर है। हमको यहाँ पे जाना है। मेक श्योर आप यहाँ पे रिलीजेस के टैब के ऊपर 360 वाले पे पाओ क्लिक करो और यहाँ से हमको सिंपली Scripthook V Dot Net की यहाँ पे हमको फाइल डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है। उसके बाद गाइज हम लोग डाउनलोड करेंगे enable all interiors और Lemon UI को, ठीक है। तो यहाँ पे सर्च करेंगे एनेबल, जिससे गाइज हमारा enable all interior यहाँ पे आ चुका है। एंड ऑल्सो गाइज जैसे कि आप देख सकते हो ये अपडेटेड है चॉप शॉप interiors के साथ, मतलब कि अभी जो जी टी ऑनलाइन में जो नया DLC आया दी चॉप शॉप सेल्वेज शॉप या जो कहो वो, उसका इंटीरियर भी यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो हमारे जो एनेबल इंटीरियर के जो ऑथर है H K H one nine वो बोल रहे हैं कि S H V D N three से वो कन्वर्ट कर रहे हैं, ठीक है, अपने सभी मॉड्स को। तो अगर आपका लाइक पुराना वर्जन भी हो तो make sure you try with S H V D N three. अगर उसमें आपका गेम क्रैश कर रहा हो तो ही आप S H V D N two में शिफ्ट हो, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे सबसे पहले ट्वेंटी पॉइंट वन जो इनका नया वाला वर्जन है इसको हम लोग यहाँ पे डाउनलोड करेंगे, ठीक है। एनेबल इंटीरियर को हम लोग यहाँ पे करेंगे download. And the last thing we are going to download which is the Lemon U I. तो हम लोग यहाँ पे सर्च करेंगे Lemon UI, ये रहा Lemon UI अपना, ठीक है। इसका गाइज हमको लेटेस्ट वर्जन ही डाउनलोड करना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे इसको सिंपली डाउनलोड कर लेंगे। ऑल्सो गाइज ऑप्शनल, क्योंकि मेरी गेम के अंदर कोई ट्रेनर अभी फ़िलहाल इंस्टॉल नहीं है, तो ऑप्शनल में मैं अपना कोई एक ट्रेनर डाउनलोड करता हूँ। तो मैं डाउनलोड करूँगा मेन्यू ट्रेनर, ठीक है। वो मेरे को सबसे ज़्यादा प्रेफरेबल है, सबसे ज़्यादा बेस्ट ट्रेनर है। हाँ, कई लोगों को सिंपल ट्रेनर भी पसंद है, वो भाई बंदे बंदे की चॉइस है भाई। जिसका सिंपल ट्रेनर में अच्छे से काम होता है वो सिंपल ट्रेनर में करता है, जिसका मेन्यू में काम आता है तो मेन्यू में करता है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं। मेरे को मेन्यू में काम आता है तो मैं मेन्यू डाउनलोड करता हूँ, ठीक है। तो मेरी यहाँ पे जो जो नेसेसरी फाइल्स है वो यहाँ पे हो चुकी है डाउनलोड, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये मेरा enable all interiors, यहाँ पे सभी फाइल्स है। और एक साइड पे मैं ओपन करेंगे अपने gta 5 की डायरेक्टरी, ठीक है। तो ये रहा गाइस मेरा gta 5 का डायरेक्टरी, ठीक है। अभी सबसे पहले हम लोग इंस्टॉल करेंगे Scripthook 5 को। तो Scripthook 5 का यहाँ पे 3095 वाला जो आपको फाइल दिख रहा है इसको ओपन करना है। And also guys make sure अगर आपका गेम पुराने वर्जन का भी है तो ये वाला लेटेस्ट वर्जन का Scripthook 5 ऐप में चलेगा, ठीक है। आपको खाली मेक श्योर ये करना है कि आपका Scripthook 5 जो आपकी गेम की वर्जन से नीचे का ना हो, ऊपर का हो तो कोई दिक्कत नहीं है, नीचे का नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो मेक श्योर Scripthook आपने सही डाउनलोड किया हो। बिन के ऊपर जाके D input eight dot D L L और Scripthook five dot D L L click and drag in G T A five की डायरेक्टरी। यही से मैं सभी चीज़ें बैक करूँगा और Scripthook V Dot Net पे जाऊँगा। हमें सिंपली ये सभी फाइल को सिलेक्ट करना है, accept license and read me, and we are going to drag and drop in G T A five directory. अभी आपको एक चीज़ क्या करनी है, Scripthook V Dot Net की जो I N I file है, कन्फिग फाइल, इसको ओपन करनी है और यहाँ पे रिलोड की नन है उसको चेंज करना है इंसर्ट के ऊपर, इंसर्ट, ठीक है। आपको सिंपली ऐसी चीज़ करनी है, इसको सेव करना है एंड क्लोज इट, ठीक है। और उसके बाद हम लोग बैक जाएंगे। अभी हम लोग इंस्टॉल करेंगे मेन्यू जिप, तो मेन्यू स्टफ ए एस I और ये फोल्डर वगैरह दोनों को क्लिक एंड ड्रैग करके gta 5 की डायरेक्टरी में। अभी हम लोग मेन चीज़ इंस्टॉल करने वाले हैं Lemon U I and enable all interiors, ठीक है। तो अभी हम लोग gta 5 की डायरेक्टरी में राइट क्लिक करके एक न्यू फोल्डर बनाएंगे और जिसका नाम देंगे स्क्रिप्ट्स, ठीक है, सेम टू सेम ऐसा दिखना चाहिए आपका फोल्डर। मैं यहाँ पे आपको जूम करके दिखाऊंगा तो आपको अच्छे से दिखेगा। उसके अंदर जाएंगे हम लोग और यहाँ पे हमको गए सबसे पहले Lemon UI install करना है। तो उसके लिए भाई देख सकते हो यहाँ पे S H V D N C लिखा हुआ है, S H V D N three लिखा हुआ है। फाइव एम के लिए भी है, पर अभी फ़िलहाल फाइव एम की हमको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो हमको भाई जिनका जैसे कि मैंने बोला लेटेस्ट वर्जन वगैरह है वो S H V D N three करो। एंड मोस्ट प्रोबेबली मैं आपको गाइज यही चीज़ कहूँगा कि S H V D N three में ही जाना, क्योंकि जो ऑथर है वो इस मॉड को कॉन्स्टेंटली चेंज कर रहा है S H V D N three के ऊपर। तो make sure you install the S H V D N three वाले में, ठीक है। तो मैं तीनों फाइल्स को सिलेक्ट करके just click and drag and drop here, तो स्क्रिप्ट फोल्डर में ये आ गया। उसके बाद हम लोग इंस्टॉल करेंगे enable all interiors, ठीक है। इसमें गाइज हमको स्क्रिप्ट फोल्डर के अंदर जितनी भी सभी फाइल्स है except for the Lemon UI download link वाली, सबके ऊपर यहाँ पे क्लिक एंड ड्रैग करके इंस्टॉल कर लो। तो गाइज यहाँ पे अपना enable all interiors जो है वो कर इंस्टॉल हो चुका है। अभी यहाँ पे देखो उन्होंने I N I file provide की गई है आपको, जैसे आपको इसको कॉन्फ़िग करना है आप वैसे कॉन्फ़िगर कर सकते हो। ये कंप्लीट आपको जब, जब आपको किसी चीज़ को एक्टिवेट करना है तो आपको ट्रू कर दो, अगर ची-, किसी चीज़ को डीएक्टिवेट करना है तो आपको यहाँ पे फॉल्स कर देना है। कंप्लीटली आपके ऊपर आपको क्या-क्या चीज़ें एक्टिवेट करनी है, क्या-क्या चीज़ें एक्टिवेट नहीं करनी है, कंप्लीटली आपके ऊपर है, ठीक है। तभी हम लोग सीधा अपनी गेम को ओपन करेंगे and we are going to see कि अपना ये जो मॉड है वो परफेक्टली रन कर रहा है या नहीं। ओके गाइस, तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं अपने GTA 5 के अंदर। अभी हमको गाइस क्या करना है भाई, मेरे को पूछना मत कि मैं स्क्रिप्ट ये स्क्रिप्ट क्लब में क्या कर रहा हूँ भाई, वो तो आपको मेरी गेमिंग चैनल पे पता चल जाएगा कि मैं यहाँ पे कर क्या रहा हूँ, ठीक है। तो गेमिंग चैनल पे ज़रूर याद रखना, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। तो enable all interiors को सबसे पहले रन करने के लिए गाइस अपने अपने मोबाइल को निकालना पड़ेगा। तो हम अपने फ़ोन को निकालेंगे और यहाँ पे जैसे कि देख सकते हो कॉन्टैक्ट्स के अंदर हम लोग जाएंगे और हमको अप एरो की दबानी है, ठीक है। जैसे ही आप अप एरो की दबाओगे आपको enable all interiors दिख जाएगा, इसको हमें करना है कॉल, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे एंटर दबा के इसको कॉल करेंगे और जैसे ही हम इसको कॉल करेंगे हमारे यहाँ पे देख सकते हो enable all interiors के ऑप्शन आ चुके हैं, मतलब कि ये मॉड वर्क कर रहा है। अभी गाइस हमको क्या करना है, सबसे पहले we are going to check कि अपना जो है ये अपना क्या कहते हैं सेल्वेज यार्ड, ये देखो चॉप शॉप अपडेट, उसका इंटीरियर आया। तो यस, जैसे कि देख सकते हो हमने यहाँ पे सब कुछ टिक करके रखा हुआ है। सेल्वेज यार्ड हमको कौन सा, जैसे कि देख सकते हो भाई यहाँ पे हमको ब्लैक कलर चाहिए, आप ब्लैक कलर कर सकते हो, स्कूबा बैग, ग्लो टॉर्च, हम लोग जो चाहे गाइस वो हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। हमने यहाँ पे सब कुछ कर लिया, ठीक है। काउंटर फिट कैश हम लोग ड्रॉप फ्लोर या टिंट वगैरह आप जैसे करना चाहते हो कर सकते हो, ठीक है। चॉप शॉप हमने किया। उसके बाद गाइस हमको क्या करना है, ठीक है। जैसे कि देखो मेरे को अगर किसी इंटीरियर को डिसेबल करना है, जैसे कि देखो गाइस मेरे को लाइक you know बाइकर इंटीरियर नहीं चाहिए तो मैं यहाँ से इन सभी को ऑफ़ कर देता हूँ, ठीक है। ये सब मैंने ऑफ़ किया जिससे ये जो है बाइकर का इंटीरियर चला जाएगा। एग्जीक्यूटिव के साथ भी मेरे को वही चीज़ करना है, मेरे को इन सभी चीज़ों को ऑफ़ कर लेना है जिससे ये जो है वो सब कुछ चला जाएगा, ठीक है। स्मगलर ये सब कुछ आप अपने वो आ, वो जो अपना कॉन्फ़िग फाइल दिखाया मैंने उसके अंदर भी आप फॉल्स करके कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हमको फ़िलहाल लोड करना है दी चॉप शॉप अपडेट, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे चॉप शॉप का मैंने सब कुछ टिक कर दिया। उसके बाद हमको क्या करना है, मिस्क ऑप्शन के ऊपर जाना है, एनेबल मार्कर के ऊपर टिक करना है, ठीक है। उसके बाद हमको एनेबल ब्लिप्स को क्लिक करना है। उसके बाद गाइस नीचे जाओ, नीचे जाओ, और अगर आपको रैंडम कलर का ब्लिप चाहिए तो आप रैंडम कलर का ब्लिप कर सकते हो, अगर आपको वाइट कलर का चाहिए तो आप वाइट कलर का कर सकते हो, ये आपके ऊपर है। बाकी तो यहाँ पे सब कुछ मस्त है, कोई दिक्कत नहीं है, आप एकदम बढ़िया है। उसके बाद गाइस हमको यहाँ पे रिफ्रेश इंटीरियर्स के ऊपर एंटर दबा देना है, जिससे अपने सभी के सभी जो इंटीरियर्स है वो रिफ्रेश हो जाएंगे। जैसे ये इंटीरियर्स रिफ्रेश हो जाएगा अपना मेन्यू वापस से पॉपअप हो जाएगा, जैसे कि आपने देखा। मेन्यू को हम लोग एग्जिट कर देंगे and we are going to now search कि अपना जो सेल्वेज यार्ड का बिजनेस है वो हमको कहाँ पे मिलेगा, ठीक है। I think यहाँ पे मिलना चाहिए या फिर यही कहीं पे मिलना चाहिए salvage yard. Let me check. S ये रहा रॉजर्स स्क्रैप यार्ड, नहीं ये I think ये नहीं है। सेल्वेज यार्ड का बिजनेस हमको कहाँ पे मिला, ये रहा चॉप शॉप सेल्वेज यार्ड। ये देखो ऐसे, ये ऐसा दिख रहा है, ठीक है। ठीक है, हम लोग यहाँ पे टेलीपोर्ट होंगे with the help of menu mod, ठीक है। We are going to teleport with the help of menu mod. और अभी हम लोग यहाँ पे इस सेल्वेज यार्ड के अंदर जाएंगे। अंदर जाने का रास्ता I think आगे पीछे से होना चाहिए। आ यहाँ से, यहाँ से, यस यस यस, एक काम करता हूँ मैं अपना फ्री कैम ऑन कर लेता हूँ मेन्यू से। तो okay, now I can roam around freely. अभी ये रहा, ये देखो यहाँ पे अपना सेल्वेज यार्ड होने वाला है। I think इसका एंट्री पॉइंट ये रहा, एंट्री पॉइंट, ठीक है। मैं यहाँ पे अपना बंद कर देता हूँ ये रोम मोड, और यहाँ से हम लोग सीधा E to enter the interior करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो हमारा यहाँ पे सेल्वेज यार्ड जो है वो कम्प्लीटली ओपन हो चुका है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो, अगर हमें गाइस इस सेल्वेज यार्ड को लाइक you know change वगैरह करना हो तो वो भी आप कर सकते हो। कैसे, वो मैं आपको बताता हूँ। मेन्यू अपना वो कॉन्टेक्स्ट को करेंगे हम लोग, कॉल करेंगे enable all interiors को। कॉल करने के बाद गाइस हमको क्या करना है, जैसे कि देखो मैंने ब्लैक कलर सिलेक्ट किया था, जैसे कि आप देख सकते हो पूरा बैकग्राउंड ब्लैक ब्लैक है ना। चेंज एंड इंटीरियर करेंगे, चॉप शॉप अपडेट में जाएंगे और हम लोग यहाँ पे सेल्वेज यार्ड के ऊपर हम लोग टिंट सिलेक्ट करेंगे। ये देखो वाइट कर रहा हूँ तो वाइट हो रहा है, रेड तो रेड हो रहा है, ब्लू तो ब्लू हो रहा है, ये कम्प्लीटली आपके ऊपर हो रहा है। देखो जैसे कि मैं जो जो चीज़ें यहाँ पे अपग्रेड करना चाहूँ वो वो चीज़ें मैं अपग्रेड कर सकता हूँ अपनी, और ये मेरे सामने रियल टाइम में हो रहा है। ये देखो ऑरेंज किया, ग्रीन किया, पिंक किया, लाइट ब्लू, ग्रे, जो कलर आप चाहे। मेरे को रेड फ़िलहाल पसंद आ रहा है तो मैं रेड रखूँगा। और काउंटरफीट कैश भी आप यहाँ पे ऊपर अगर आप चाहोगे, ठीक है, मैं यहाँ पे आपको थोड़ा ऊपर करके दिखाता हूँ, तो ये आपको I think cash वगैरह दिखाएगा ठीक से। आ, ये यहाँ से हम लोग इसको ओपन कर सकते हैं। आई थिंक इस डोर को हम लोग ओपन कर सकते हैं if I am not wrong. Okay, door को आई थिंक ओपन नहीं कर सकते, बट बाकी जो आप यहाँ पे देख सकते हो सब कुछ चीज़ें अपनी वर्क कर रही है। और ये आप यहाँ पे गाइज आप जस्ट सोचो कि आप कितनी मस्त स्टोरी बना सकते हो अपनी गेम के अंदर इस मॉड की मदद से, ठीक है। यहाँ पे हम लोग एग्जिट कर सकते हैं इंटीरियर को, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ से बढ़िया तरीके से आप अपने सेल्वेज यार्ड को रन कर सकते हो अपनी स्टोरी मोड के अंदर। तो गाइज़ अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आया हो, make sure you hit the like button, channel को सब्सक्राइब करो। भाई हमने अभी में ही भाई बहुत बढ़िया सब्सक्राइबर्स को हिट किया है, तो जल्दी है जल्दी और सब्सक्राइबर्स भाई लाओ यार, मज़े करो। और इस वीडियो के ऊपर लाइक एम मैं रखता हूँ टेन लाइक्स का। कमेंट करके बताओ कि आपका ये मॉड वर्क कर रहा है या नहीं। And see you guys in the next video. तब तक stay safe, keep gaming and keep supporting.